नौर्थ इस्ट में कई उग्रबादी संगढ़न पैदा हो गए इन संगढ़नों का लोग तम्तर में विश्वात नहीं था वो यह सोचते थे कि हिंसा से ही रास्ता निकलेगा इस हिंसा में हजारों अंदर्दोष लोग हजारों सुरक्षा कर्मियों को शहादत मोलनी पड़ी क्या नौर्थ इसको हम अपने हाल पर ही छोड़ देते क्या अपने उन भाई बहनों की परिशानियों से उनकी दिक्कतों से ऐसे ही मूर फेर करके बैठ जाते मेरे नव जवान साथियों ये हमारे संस्कार नहीं है ये हमारी कारे संस्कृति नहीं है नौर्थ इसको लेकर आज आपने शायद सोचल मीडिया में अपने मोबाइल पॉन पर देखा होगा शायदा खबार देखने का मोका मिला होगा, टीवी देखने का मोका मिला होगा, मीडिया में भी देखा होगा बोडो समझ्या को लेकर एक बहुत बड़ा और तिहासिक सम्झोता हुआ है पिछले पांच-छे दसकों में देश के ऐसे छेत्र और विशेश का रसम जिस स्थिती से गुजरा है उसे बदलने के लिए कोई ठोस पहल कभी नहीं की गई क्या हम इस स्थिती को ऐसे चलने देते हैं जी नहीं कताई नहीं हमने एक तरफ नौर्फिस के विकांस के लिए अभुद्पुर्वयोजनाओं की शुरुवात की और दूसरी तरफ बहती खूले मन और खूले दिल के साथ सभी स्थेखोल्डर्स के साथ बाची चुरू की बोड़ो समझोता आज इसी का परणाम है